Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. Success Educator के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोग का बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जोकटा अकेडमी का नया लेक्चर, और ये लेक्चर नंबर जो है लेक्चर नंबर ट्वेंटी है। इसके अलावा मैंने नाइनटीन लेक्चर कंप्लीट करवा दिए हैं। पिछले दो लेक्चर में हमने दो डिस्ट्रिक्ट कवर किए थे, जो कि आपके चंबा डिस्ट्रिक्ट था एक, एक आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट था। तो इसको दोनों को हमने कवर कर लिया है और आज जो है हम कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को स्टार्ट करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर रहने वाले हैं, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में, उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो नए स्टूडेंट जो है चैनल को कर देना Subscribe, और वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो हमारा जो आज रहने वाला है कांगड़ा का पार्ट नंबर वन रहेगा, जिसमें हम आज हिस्ट्री स्टार्ट कर रहे हैं कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की। तो कांगड़ा जो काफ़ी बड़ा जो है हमारा उस समय रियासत था, तो कांगड़ा जो है आपका दो या तीन लेक्चर में कंप्लीट होने वाला है, ठीक है जी। उसका जो हमारा पार्ट नंबर वन जो है आज है, लेक्चर नंबर ट्वेंटी है। पूरा प्लेलिस्ट बन चुका है, जिसने भी प्लेलिस्ट नहीं देखे, पुरानी वीडियो नहीं देखे हैं, जाके ज़रूर देख लें। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप पुराने लेक्चर भी देख सकते हैं। तो जोकटा अकेडमी की किताब को जो है हम कवर कर रहे हैं। आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो है ये वाला हिस्सा, कांगड़ा का हिस्सा, ठीक है। तो कांगड़ा कहाँ पे लाई करता है मैप पे ज़रूर जो है आपने चेक करना है। मैप आपके पास ज़रूर होना चाहिए, चाहे वो फिजिकल फॉर्म में हो चाहे वो डिजिटल फॉर्म में हो, राइट। सो कोशिश करें डेली सुबह उठ के जो है मैप ज़रूर देखिएगा। तो ये है आपका कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट, इसका इतिहास आज हम जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं history of कांगड़ा, कांगड़ा का इतिहास। हिस्ट्री की दोस्तों अगर हम बात करें कांगड़ा, जिसको आज के देखो कांगड़ा को पहले नगरकोट के नाम से जाना जाता था। तो कांगड़ा वाला जो एरिया है आज के समय, वो वास्तव में किसका पार्ट हुआ करता था? त्रिगर्त का पार्ट हुआ करता था, ठीक है। त्रिगर्त रियासत थी एक, राइट, एक जो है आपका पूरा एरिया था त्रिगर्त वाला। अब ये जो त्रिगर्त है किससे बनता है? त्रिगर्त का एरिया जो है इसमें जो आपका आज के समय में जो जलंधर है, जलंधर दोआब वाला एरिया, वो इसके अंडर आता था। दूसरा जो कांगड़ा वाला एरिया, ठीक है। तो त्रिगर्त इन दोनों से बन के जो है बना हुआ है। जलंधर वाला एरिया जो मैदानी भूभाग हुआ करता था और कांगड़ा जो वो वाला हिस्सा जो पहाड़ी क्षेत्र हुआ करता था। तो इन दोनों को मिला के ही आपका जो आज के जो है आपकी जो रियासत थी त्रिगर्त वो बनती है। तो कंफ्यूज नहीं होना है आपने। और कांगड़ा को इसलिए त्रिगर्त बोल दिया जाता है क्योंकि ये जो है त्रिगर्त का पार्ट था। अब त्रिगर्त मेनली उस रीजन को भी बोला जाता है कि जो सतलुज है, रावी हो गया, ब्यास हो गया और सतलुज, आरबीएस, रावी, ब्यास और सतलुज का जो हिस्सा है उसको भी जो है त्रिगर्त कहा गया है पुराने समय में।
ओके, सो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा देखिए सबसे पहले जो मॉडर्न डे हिस्ट्री में अगर हम बात करें तो सबसे पहले आदमी जिसने त्रिगर्त के बारे में बात करी है वो है सर कन-, कनिंघम। ठीक है, तो कनिंघम का नाम आपने याद रखना है कि कनिंघम ने सबसे पहले जो है यहाँ पे इसके बारे में जो है यहाँ पे जलंधर और त्रिगर्त के परिवारों के बारे में जो है विस्तार रूप में उन्होंने बताया था, राइट। सर कनिंघम का नाम आपने ज़रूर याद रखना है। इन्होंने बताया था कि ये जो त्रिगर्त है या फिर जालंधर है वो कैसे नाम पड़ा। गंगा और सागर का एक पुत्र था जिसका नाम था जालंधर। ये एक दानव था जिसको शिवजी भगवान ने मारा था, तो उसके नाम पे जो है ये वाला जलंधर वाला जो है नाम पड़ा हुआ है। तो ये इसके पीछे एक हिस्ट्री है, राइट। देखिए त्रिगर्त के बारे में एंशिएंट की किताबों में भी काफ़ी बार जो है वहाँ पे उल्लेख किया गया था। जैसे कि अष्टाध्यायी एक किताब है पाणिनि के द्वारा लिखी गई। अष्टाध्यायी जो है एक किताब है जिसको किसने लिखा है, पाणिनि ने लिखा है। तो इनकी किताब में भी जो है यहाँ पे त्रिगर्त के बारे में बताया गया है। और जो त्रिगर्त के जो लोग थे उनके, उनको कहा गया है आयुध जीवी, आयुध जीवी संघ के बारे में, जो कि युद्ध द्वारा जो है जीविका कमाते थे। तो ये जो अष्टाध्यायी है पाणिनि की, इसमें भी त्रिगर्त के बारे में बताया गया है। और आयुध जीवी याद रखिएगा, आयुध जीवी जो है लोग कहे गए हैं त्रिगर्त के, ठीक है, जो लड़ाई वगैरह करते थे और वहीं से ही अपना जो है अपना रोजगार वगैरह चलाते थे, राइट। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट चीज़ जो फाउंडर हैं त्रिगर्त के फाउंडर, देखो अगर आप दूसरी बुक देखेंगे तो उसमें भूमि चंद है, वास्तविक में भूमि चंद थे और उस समय जो राजधानी हुआ करती थी वो सुल्तान थी, याद रखिएगा। और भूमि चंद की फैमिली के टू थर्टी फोर्थ नंबर के जो राजा थे जिसका नाम था सुशर्मा चंद, सुशर्मा चंद, इन्होंने वास्तविक रूप में जो है नगरकोट की स्थापना करी थी। अब इनको भी त्रिगर्त के जो संस्थापक माना जाता है और भूमिचंद को भी संस्थापक माना जाता है। ये डिपेंड करता है आपको ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, राइट। ऑप्शन में अगर भूमिचंद है तब आप भूमिचंद पे टिक करेंगे, अदरवाइज मैक्सिमम टाइम क्या होता है कि सुशर्मा चंद ऑप्शन में होता है। तो त्रिगर्त का संस्थापक सुशर्मा चंद माना जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और पहली जो राजधानी हुआ करती थी वो क्या थी, सुल्तान में हुआ करती थी, जो कि मॉडर्न डे पाकिस्तान, ठीक है, वहां पे हुआ करती थी। फिर सुशर्मा ने इसको जो है यहाँ पे कहाँ पे, नगरकोट में लाए। नगरकोट में, नगरकोट किसको आ बोला जाता था, कांगड़ा को बोला जाता था। और का, कांगड़ा के जो ये नगरकोट है वहां पे इन्होंने फोर्ट बनाया था, किला बनाया था, राइट, याद रखेंगे इस बात को, ठीक है। तो इसके अलावा देखिए मैंने एक तो बात आपको यहाँ पे बताई कि अष्टाध्यायी की जो बुक में जो है इसके बारे में मिलता है। दूसरा पता जो है राजतरंगिणी एक किताब है, राजतरंगिणी, ठीक है, कल्हण ने ये लिखी थी और उनकी किताब में भी जो है त्रिगर्त के बारे में मेंशन किया हुआ है। और इस किताब में बताया गया है कि उस समय जो है एक कश्मीर का राजा हुआ करता था शंकर वर्मन, ठीक है, शंकर वर्मन नाम का राजा था, उसने जो है कांगड़ा के पृथ्वीचंद पर अटैक किया था और कांगड़ा को अपने अधीन किया था। तो ये राजतरंगिणी में लिखा गया है। फिलहाल ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सुशर्मा जो है फाउंडर हैं त्रिगर्त के, अगर भूमिचंद ऑप्शन में है तो भूमिचंद आंसर होगा, ठीक है, वहाँ ध्यान से आंसर देना है। और पहली कैपिटल जो थी त्रिगर्त की याद रखेंगे आप सुल्तान थी, और दूसरी बाद में जो इन्होंने सुशर्मा ने शिफ्ट करी थी नगरकोट में, ठीक है, ओके। अब देखो 1009 में नगरकोट पे अटैक किया था महमूद गजनवी ने, याद रखना है इस बात को। गजनवी, गजनवी का आक्रमण कब हुआ है, डेट याद रखनी है, डायरेक्ट एग्जाम में पूछी जाती है, राइट। 1009 में गज, मोहम्मद गजनवी ने या फिर मोहम्मद गजनी ने जो है यहाँ पे आक्रमण किया था, ओके। और ये सब बातें जो है उतबी ने अपनी किताब में लिखी हैं। उतबी जो था एक कोर्ट पोइट था महमूद गजनवी के दरबार में, और उसने जो है तारीख़ यामनी इसने एक किताब लिखी है, क्या, तारीख़ ए यामनी, तारीख़ ए यामनी में जो है इसने लिखा हुआ है इसके बारे में, राइट। तो याद रखिएगा। एंड इसने इस किताब में ये भी लिखा है कि ये जो इसने नाम जो दिया था वो भीमनगर दिया था, नगरकोट को ये भीमनगर का नाम देता है, याद रखेंगे, ठीक है। भीमनगर बोला है इसने, और फरिश्ता ने क्या बोला है, फरिश्ता ने बोला है भीमकोट। तो ये दो अलग और नाम हैं कांगड़ा के, भीमकोट भी था, भीमनगर भी था, और नगरकोट तो ऑफिशियली था ही, राइट। तो ये बातें याद रखिएगा। अब देखो जब यहाँ पे महमूद गजनवी का अटैक होता है यहाँ पे, तो उस समय कांगड़ा का राजा था जगदीश चंद, ठीक है। तो जगदीश चंद उस समय कांगड़ा का राजा था, ये एग्जाम में पूछा जाता है जब इसका अटैक हुआ था, 1009 में अटैक हुआ था और उस समय जगदीश चंद यहाँ का राजा था, राइट। अब देखो ये जो सुशर्मा चंद है, मैंने आपको बताया कटोच डायनेस्टी से बिलोंग करता था, तो याद रखना है आपने कि ये जो कांगड़ा रियासत थी वो कटोच वंश जो है उनके अंदर जो है अंडर थी, ठीक है, कटोच वंश के, कटोच डायनेस्टी यहाँ पे रूल किया करती थी। इसके बाद आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे जो यूरोपियन थे वो कौन कौन आया था, कौन पहले आया था, इसका जो आ, जो क्रोनोलॉजी है वो आपको याद रखनी है। तो यूरोपियन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले कौन आया था, थॉमस कोरियाट, ठीक है, थॉमस कोरियाट जो है सबसे पहले यहाँ पे आया था। डेट याद रखना है, 1615 में थॉमस कोरियाट आता है। फिर उसके बाद जो है थेवेनोट आता है, ठीक है, थेवेनोट आता है 1666 में, राइट। थेवेनोट के बाद आएगा फोस्टर। ये आपको याद करनी पड़ेंगी, ये रटने वाली चीज़ें हैं, समझने वाली चीज़ें हैं नहीं। अब मैं आगे कहानी बताऊंगा पूरी, वो आपको समझना है, और साथ में फैक्ट बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में फैक्ट पूछता है। थॉमस कोरियाट पहला यूरोपियन आया, दूसरा आया थेवेनोट कांगड़ा में, तीसरा आया फोस्टर, फिर आता है आपका मूरक्राफ्ट। मूरक्राफ्ट ये आया था 1832 में, ठीक है। कई जगह 1820 भी लिखा होगा, लेकिन 1820 या फिर 1832 ऑप्शन में दिखता है, वो आंसर होगा इसका। और फिर लास्ट में विग्ने आए हैं, विग्ने, राइट, 1835, कहीं पे अठारह भी है। तो इसी दौरान जो है विग्ने ने यहाँ पे विजिट किया है। इसके अलावा चाइनीज़ ट्रैवलर आया था हिनसांग, ठीक है। हिनसांग कब आया था? 635 में एग्जाम में पूछा जा चुका है। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? उदितो, ठीक है, उदितो उस समय जो है कांगड़ा का राजा था, इस बात को ध्यान में रखना। चार महीने ये यहाँ पे रहा, ठीक है। एंड फिर बाद में जब वापस ये गया था 643 में, तब भी जो है यहाँ पे वापस जाते जाते फिर इसने स्टे किया था। तो आया था 635 में, गया ये 643 में। कौन? ह्यूनसांग, राइट। ये चीज़ें यहाँ पे याद रखिएगा। अब देखो मोहम्मद गजनी ने जो अटैक किया था 1009 में किया था। अब 1009 में से लेके 1043 तक जो है यहाँ पे महमूद गजनी का जो है यहाँ पे उसके अधीन रहा है नगरकोट। ये टाइम पीरियड है जब ये गजनवी के जो है अंडर रहा है, याद रखेंगे इस बात को। एंड फिर बाद में 1043 में जो है तोमर राजपूतों ने इसको आज़ाद करवाया था। तोमर राजपूत और किंग का भी आप नाम याद रख सकते हैं, दिल्ली से थे, ये थे महिपाल तोमर। महिपाल तोमर ने जो है इसको फिर छुड़ाया था 1043 में, ओके। फिर लेकिन एक हज़ार इक्यावन में जो है या 52 में जो है यहाँ पे फिर से जो है ये अंडर टर्किश चला गया था, राइट। अब्दुल रशीद ने जो है सत्ता में जब वो आता है, महमूद का बेटा था अब्दुल राशिद, ठीक है, गजनबी का बेटा था। एंड उसने जो है यहाँ पे सत्ता में जब आया तो उसने हस्तीना बेग जो कि गवर्नर हुआ करता था पंजाब का, उसने यहाँ पे इसको कंट्रोल करने के लिए भेजा, तो फिर से जो है उनके कब्ज़े में आ गया था, राइट। फिर लेकिन फिर जो है 1060 में फिर जो है यहाँ पे कटोच डायनेस्टी जो हुआ करती थी कांगड़ा की, फ्री करवाते हैं, राइट। सो इस तरह से कहानी चलती है।
ओके, देन 1070 में क्या हुआ कि जो कांगड़ा का राजा उस समय था वो था पदमचंद, ठीक है, पदमचंद हुआ करता था कांगड़ा का राजा। अब क्या हुआ, कांगड़ा के राजे का पदमचंद जो था इसका एक भाई था पूरबचंद। तो पूरबचंद और ये जो पदमचंद था इन दोनों के में जो है यहाँ पे मतभेद हो जाता है। तो जो पूरबचंद था, पूरबचंद है वो यहाँ से चला जाता है और एक नए राज्य की स्थापना करता है, नई जो है रियासत की जो स्थापना करेगा जिसका नाम था जसवां। तो यहाँ से जसवां का जो है शुरुआत होती है। जसवां का फाउंडर का नाम आपने याद रखना है, पूरबचंद था, एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो एक 1170 की ये बात है, तो ये चीज़ें याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती है, राइट। इसके बाद इंपॉर्टेंट राजा जो है पृथ्वीचंद। पृथ्वीचंद पृथ्वीचंद से रिलेटेड क्या बातें आपको याद रखनी है कि इनके शासनकाल में तेरह सौ सैंतीस में क्या हुआ, मोहम्मद बिन तुगलक का अटैक हुआ था। मोहम्मद बिन तुगलक का जो है कांगड़ा किले पे अटैक हुआ, ठीक है। डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एग्जाम में पूछी जाती है। थर्टीन थर्टी सेवन में मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है यहाँ पे कांगड़ा किले को कैप्चर किया था, राइट। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जब अटैक किया उस समय कांगड़ा का राजा कौन था, तो पृथ्वीचंद था, राइट। और पृथ्वीचंद को कराचल का नाम दिया था, कराचल नाम रखा था किसने, इब्न बतूता ने, इब्न बतूता। और इब्न बतूता जो था किसके कोर्ट में था, ये मोहम्मद बिन तुगलक के कोर्ट में था। ये मोरक्को से था इब्न बतूता, कहाँ से था, मोरक्को से, ओके। तो पृथ्वीचंद के टाइम पे किसने अटैक किया, थर्टीन थर्टी सेवन में मोहम्मद बिन तुगलक ने अटैक किया। अब पृथ्वीचंद के बाद जो राजा बनेगा वो बनेगा रूपचंद, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, रूपचंद राजा बनता है। अब देखिए इसके बाद इसके जब ये राजा बना, ठीक है, जब ये राजा बनता है तो इसने क्या पॉलिसी अपनाई कि जो मैदानी भाग हुआ करता था उनको लूटने का जो है इसने प्लान बनाया। तो दिल्ली तक की सीमा लगते लगती हुई जो लगती थी, दिल्ली तक सीमा लगती हुई थी, लगती थी, वहाँ तक जो है इसने लूटपाट करी, राइट। और जब ये वापस आ रहा था तो कश्मीर का एक राजा था शहाबुद्दीन, उसने जो है आते समय जो भी इसने सामान लूटा वगैरह था रूपचंद ने दिल्ली तक का, तो वो उसने वहाँ इससे लूट लिया। तो ये जो लूटने वाली पॉलिसी थी ये उस समय दिल्ली का राजा हुआ करता था वो फिरोज शाह तुगलक है इसके समय में, उसका कंटेम्प्रेरी फिरोज शाह तुगलक है उस समय, है ना। तो फिरोज शाह तुगलक को ये स्वीकार नहीं होती है बात, और वो क्या करेगा थर्टीन सिक्सटी सेवन में अटैक कर देगा नगरकोट पे। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसका जो अटैक हुआ है थर्टीन फाइव में हुआ है। एक हज़ार नौ में गजनवी का हुआ है, तेरह सौ सैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक का हुआ है और थर्टीन सिक्सटी फाइव में, तेरह सौ पैंसठ में जो है फिरोज शाह तुगलक का हुआ है। ये तीनों इंपॉर्टेंट अटैक हैं। और गजनवी के टाइम पे जो कांगड़ा का राजा था जगदीश चंद था, जो मोहम्मद बिन तुगलक के समय तेरह सौ सैंतीस में जब अटैक होता है तो पृथ्वी चंद था, और फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे तेरह सौ पैंसठ में जो अटैक करता है उस समय रूपचंद था। तीनों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, यहाँ से एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। ओके, तो इसने जो है दिल्ली से नगरकोट की तरफ कूच कर दिया रूप, फिरोज शाह तुगलक ने रूपचंद के खिलाफ, और यहाँ पे अटैक करता है और नगरकोट को जो है घेराबंदी उसकी कर लेता है और कैप्चर कर लेता है। साथ ही साथ फिरोज शाह तुगलक ये क्या जाता है, ये जाता है ज्वालामुखी में। ज्वालामुखी में एक लाइब्रेरी थी, वहाँ से जो है तेरह सौ पुस्तकें उठाता है और उनका जो है पारसी में, पारसी में जो है, जो है ट्रांसलेशन करवाता है। पारसी में ट्रांसलेशन करवाएगा। और ये जो ट्रांसलेशन किसने किया था, इज्जुद्दीन खालिद खानी ने। नाम याद रखिएगा, इज्जुद्दीन खालिद खानी, ये जो है ट्रांसलेशन करवाता है यहाँ पे। ओके, और ये जो ट्रांसलेशन किया गया, ये किया गया दलील ए फिरोज शाही के नाम पे, दलील ए फिरोज शाही। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, याद रखिएगा इस बात को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद राजा बनता है संगारा चंद या सागर चंद राजा बनता है। रूपचंद के बाद जो है सागर चंद जो है यहाँ पे राजा बनता है। अब इसके समय में क्या है कि इसका कंटेम्प्रेरी रूलर, रूपचंद के कंटेम्प्रेरी कौन है, फिरोज शाह तुगलक है। फिरोज शाह का तुगलक का बेटा था जिसका नाम था नसीरुद्दीन, और नसीरुद्दीन का चचेरा भाई था वो इस नसीरुद्दीन को हटा के खुद जो है गद्दी पे बैठ गया था दिल्ली सल्तनत की। तो ये जो नसीरुद्दीन था ये भाग आया कांगड़ा में, ठीक है। तो नसीरुद्दीन का कंटेम्प्रेरी कौन है, सागर चंद है। ये बस यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि बनता है, राइट, सो ये याद रखिएगा। सागर चंद के बाद जो कौन बनेगा, मेघचंद, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, मेघचंद। ये तीनों इंपॉर्टेंट है। ये जो मैंने तीन चीज़ें बताई हैं ना, साथ में आपका सागर चंद जोड़ लो और आगे मेघचंद, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसके टाइम पे मंगोलों का आक्रमण हुआ है, मंगोल अटैक हुआ है कांगड़ा पे, ठीक है। मंगोलों का आक्रमण हुआ तैमूर लंग के नेतृत्व में। तैमूर लंग का आक्रमण कब हुआ है याद रखना, तेरह सौ अट्ठानवे में, थर्टीन नाइन्टी एट में जो है यहाँ पे ये अटैक करता है। बेसिकली ये कांगड़ा पे अटैक नहीं करेगा, ये अटैक करेगा जो नूरपुर और पठानकोट वाला एरिया है, ठीक है। नूरपुर प्लस पठानकोट वाला एरिया पे मेनली वहाँ पे इसका अटैक होता है, उसको वहाँ पे लूट पाटता है ये आक्रमण करके, राइट। और इसकी सहायता, तैमूर लंग की सहायता किसने करी थी याद रखना है आपको, हिंडूर का राजा था एक, हिंडूर का राजा था जिसका नाम था हिंदूर का राजा था जिसका नाम था आलमचंद। हाँ, आलमचंद जो है राजा था, ठीक है। आलमचंद नाम याद रखिएगा, आलमचंद जो है इसने सहायता करी थी तैमूर लंग की नूरपुर और पठानकोट को लूटने में, ठीक है। नूरपुर का उस समय नाम धमेड़ी के नाम से हुआ करता था। तो मेघ, अब ये क्वेश्चन पूछा है कि तैमूर लंग का जब आक्रमण हुआ तब कांगड़ा का राजा कौन था, तो आपने आंसर देना है वहाँ पे मेघचंद, ठीक है। तो यहाँ पे जोड़ लीजिए 1398 तैमूर लंग का आक्रमण, उस समय कांगड़ा का राजा मेघचंद, ठीक है। ऐसे शॉर्ट फॉर्म में आप लिख लीजिए करिए जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की ज़्यादा संभावना होती है, ठीक है। तो मेघचंद के बाद जो राजा बनेगा, नेक्स्ट राजा बनता है वो हरिचंद। हरिचंद, इसकी काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, हरिचंद फर्स्ट है ये, ठीक है। अब ये जो राजा बनता है 1405 में ये राजा बना। अब क्या होता है कि ये हड़सर वाली साइड जो कि गुलेर का हिस्सा है, वहाँ पे जो है उस साइड ये शिकार करने के लिए जंगल में जाता है अपने साथियों के साथ, लेकिन वहाँ पे जाते जाते जो है रास्ते में ये कुएं में गिर जाता है, ठीक है। और इसको मरा हुआ समझकर, ठीक है, इसको ढूंढा गया कि ये कहाँ पे है, लेकिन ये कुएं में था। और इसको जब ये जो नहीं मिला, बाकी जो राजा थे, इसका भाई था करमचंद और इसके साथी हरिचंद के साथी थे, जब वो इसको ढूंढते हैं वो नहीं मिलता है, तो इसको जो है मरा हुआ समझकर इसका अंतिम संस्कार भी कर दिया जाता है उनके द्वारा। और जो हरिचंद की रानी थी वो भी सती हो जाती है। लेकिन ठीक 21 दिन बाद जो है एक बिजनेसमैन था, व्यापारी था, वो वहाँ से जा रहा होता है, उसको जो है ये राजा मिलता है हरिचंद कुएं में, तो वो इसको बचा लेता है निकाल के, ठीक है। और जब हरिचंद निकल जाता है, बच जाता है, तो ये कांगड़ा वापस जाता है। लेकिन कांगड़ा में जब ये पहुंचेगा तब वहाँ पे जो है इसका भाई करमचंद उसको जो है गद्दी पे बिठा चुके होते हैं, क्योंकि करमचंद ने सो, सोचा था कि मेरा भाई तो मर गया है, वो मिला नहीं है, तो ये खुद जो है यहाँ पे गद्दी पे बैठ जाता है करमचंद, राइट। और हरिचंद ये नहीं चाहता था कि ये अपने भाई के साथ फाइट करे अपने थ्रोन के लिए, तो ये क्या करता है, ये वापस चला जाएगा और बाणगंगा, कुराली और न्यूगल, ये तीन नदियों के संगम पे जो है ये हरिपुर में एक किला बनाता है, ठीक है। हरिपुर में एक फोर्ट बनाता है और जो है नए रियासत की स्थापना करता है जिसका नाम था गुलेर। तो गुलेर की राजधानी कहाँ है? हरिपुर। वहाँ पे इसने किला बनाया था। तो एक नई जो है गुलेर रियासत की स्थापना करी थी हरिचंद ने। तो ये कांगड़ा का ही वंशज था जिसने जो है गुलेर की स्थापना करी है, राइट। सो ये कहानी थी, याद रखिएगा। हरिचंद के बाद जो राजा आता है वो आता है धर्मचंद। धर्मचंद, धर्मचंद जो है राजा बनता है। अब धर्मचंद के समकालीन कौन था? तो उस समय दिल्ली पे राज करता था 1540 में शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी और हुमायूं भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि हुमायूं और शेरशाह सूरी में जो है फाइट होती रहती थी, तो ये दोनों इसके समकालीन थे, राइट। और शेरशाह सूरी ने जो है खान ख्वास खान जो इसका सेनापति हुआ करता था, उसने नगरकोट में उसको भेजा, राइट, और वो जीत भी जाते हैं। Then जो है ये जो एरिया था वो शेरशाह सूरी के अंडर भी रहा है, कांगड़ा का एरिया। इसके साथ साथ शेरशाह सूरी का एक भतीजा था जिसका नाम था सिकंदर शाह सूरी, ठीक है, सिकंदर शाह सूरी। अब ये जो है गवर्नर बना दिया गया पंजाब का, ओके। और जब हुमायूं की मृत्यु होती है और 1556 में अकबर गद्दी पे बैठेगा, तो ये क्या करेगा, अकबर 1557 में सिकंदर सूरी के विरुद्ध जो है अटैक करेगा और उसको हरा देगा, ओके। और ये सिकंदर सूरी जो है ये पठानकोट और नूरपुर के बीच वाला भाग था जिसका नाम था माऊकोट या मकोट, वहाँ पे जो है ये शरण लेता है। लेकिन आठ महीने के बाद जो है अब इसको समर्पण करना पड़ा सिकंदर शाह सूरी को अकबर के सामने, और जो है इसको जो है फिर अकबर के द्वारा बंगाल भेज दिया गया था, राइट। सो ये कुछ कहानी है, आपको याद रखनी है। धर्मचंद के समकालीन कौन था, बस आपको ये याद रखना है। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट राजा है वो है जयचंद। इसके बाद जो राजा बनेगा वो बनेगा जयचंद। जयचंद देखिए अकबर उस इसका समकालीन कौन था, अकबर था, याद रखेंगे। दूसरी तरफ अकबर था, और अकबर को जो है जयचंद पे किसी कारणवश, ये जो अज्ञात कारण है वो अभी किताब में बताया नहीं गया है, तो एक कारण से जो है अकबर को जयचंद पे कुछ संदेह होता है, और इस संदेह के चक्कर में अकबर जो है गुलेर का एक राजा था जिसका नाम था रामचंद, ठीक है, गुलेर का राजा था रामचंद। तो रामचंद को भेजता है इसको पकड़ने के लिए, जयचंद को पकड़ने के लिए, राइट। और जयचंद को पकड़ भी लिया जाता है और दिल्ली में बंधक के तौर पे वहाँ पे रखा जाता है। अब जयचंद का एक नाबालिग बेटा था जिसका नाम था विधिचंद। विधिचंद ने सोचा मेरा पिता जो है मर चुका है, और इसी के चक्कर में जो है ये 1572 में मुगलों के खिलाफ जो है यहाँ पे रिवोल्ट कर देगा। तो याद रखना है, डेट पूछी जाती है, 1572 में विधिचंद ने मुगलों के खिलाफ रिवोल्ट कर दिया था, राइट, ठीक है। और इसको दबाने के लिए अकबर ने किसे भेजा, हुसैन कुली खान, ठीक है। अकबर ने अपने सेनापति हुसैन कुली खान को इसको दबाने के लिए भेजा और हुसैन कुली खान ने जो है विधिचंद को हरा दिया, ओके। और हुसैन कुली खान ने ये जो क्षेत्र जीता था विधिचंद से, वो सारा क्षेत्र किसको देने को बोला, बीरबल को, ठीक है। वो क्षेत्र किसको दे दिया था, बीरबल को एज ए जागीर के रूप में वहाँ पे उसको दे दिया गया। अब बीरबल आगे ऑर्डर देता है खान जहां को, सेनापति खान जहां को ऑर्डर देता है और खान जहां जो है नगरकोट की ओर जो है यहाँ पे बढ़ता है, उस पर अटैक करने की कोशिश करता है। लेकिन इसी वक्त जो है अकबर का जो आ, क्या बोलते हैं, अकबर के जो चचेरे भाई थे इब्राहिम हुसैन मिर्ज़ा और मसूद मिर्ज़ा, वो पंजाब पर आक्रमण कर देते हैं। और इस बात का जो है अकबर को ये बात सही नहीं लगती है, तो अकबर ये सारी सेना जो है वापस बुला लेता है और जो है उनको रोकने के लिए वहाँ पे भेज देता है। ठीक है, सो इसलिए जो है यहाँ पे ये अटैक सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो अकबर के टाइम पे एक बात आपको याद रखनी है कि कांगड़ा फोर्ट कैप्चर नहीं हुआ था। कांगड़ा फोर्ट सिर्फ पहली बार कैप्चर हुआ है जहांगीर के टाइम में। तो ये कारण था कि पूरी तरह से कांगड़ा फोर्ट कैप्चर नहीं हो पाया था, उसके आसपास के एरिया थे वो जो है इन्होंने कैप्चर करे थे, राइट। तो ये याद रखिएगा। अब इसके बाद जयचंद के बाद जो राजा बनेगा वो इसका बेटा विधिचंद, ठीक है, विधिचंद। पहली बार इसने आक्रमण किया अंग्रेजों के खिलाफ पंद्रह सौ बहत्तर में, नाकामयाब रहा। फिर एक मरतबा फिर 1589 में ये अगेन अटैक करेगा। तो दो बार इसने अटैक किए हैं, याद रखना। 1589 में ये जो है यहाँ पे जम्मू और कांगड़ा के कुछ पहाड़ी जो राजा थे, टोटल मिला के तेरह रियासतों के राजा थे, अलग अलग पहाड़ी प्रमुख थे, और अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है यहाँ पे ये विरुद्ध करते जो है अटैक करते हैं, लेकिन फिर जो है ये हार जाते हैं, उनको आत्मसमर्पण करा करना पड़ा। और आत्मसमर्पण के चक्कर में इसको अपने बेटे, विधिचंद का एक बेटा था त्रिलोकचंद, उसको जो है एज ए बंधक के तौर पे जो है मुगल दरबार में इसको रखना पड़ा था। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने अपने बेटे को जो है रखा था, तो विधिचंद ने रखा था और बेटे का नाम था त्रिलोकचंद। ओके, इसे याद रखिए। अब इसके बाद त्रिलोकचंद की बात करें तो त्रिलोकचंद के समय में त्रिलोकचंद जब राजा बना 1605 में बना, उसी समय दिल्ली में जो बैठा वो बैठा जहांगीर। तो जहांगीर के समकालीन कौन है? त्रिलोकचंद है। ओके, तो ये जो है गद्दी पे बैठता है, राइट। और इसके अलावा देखिए त्रिलोच त्रिलोकचंद की बात करें तो त्रिलोकचंद ने जो है लोकल सिक्के भी चलाए थे अपने नाम पे कांगड़ा में। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि जो क्वाइन है वो किसने चलाए थे, वो त्रिलोकचंद ने करवाए थे कांगड़ा में लोकल तौर पे, राइट। और कहानी ये है कि एक तोता हुआ करता था इसके पास, त्रिलोकचंद के पास। तो वो सलीम को जो, सलीम किसका नाम है, जहांगीर का नाम है, तो जहांगीर को जो है वो पसंद आ गया। तो उसने जब इससे मांगा तो इसने इनकार कर दिया और इस यही कारण था कि इन दोनों के बीच में जो है शत्रुता पैदा हो गई। तो ये देखो छोटी छोटी बातों के लिए जो है राजा लोग लड़ा करते थे पहले, कोई चीज़ पसंद आ गई तो उनको लेनी ही लेनी है वो। तो ये कारण था कि इनके बीच में आगे जाके जो है फाइट होती है, राइट। लेकिन आज के लिए इतना ही, बाकी का पार्ट जो है मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में करवाऊंगा। टोटल जो है आपका दो पार्ट में ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कांगड़ा तो दो पार्ट में कंप्लीट हो जाएगा, बाकी कांगड़ा के अंदर जो गुलेर है, गुलेर रियासत हमने पढ़नी है, बाकी रियासतें जो है हम पढ़ेंगे जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, वो भी हम कवर कर देंगे, ठीक है। सो छोटे छोटे लेक्चर रखेंगे ताकि आपका मन भी लगा रहे, क्योंकि बड़े लेक्चर होते हैं तो बोर हो जाते हैं स्टूडेंट। तो इनको देखने की आदत बनाइए, कहानी को समझिए, ठीक है, फैक्ट याद रखने की कोशिश करिए, तो यही एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।